देखो भाई लोग, आज फाइनली Hyundai company ने upcoming Verna के टीजर फोटोज रिलीज कर दिए हैं और आज से ही न्यू जनरेशन Verna के बुकिंग्स भी स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आपको न्यू जनरेशन Verna को बुक करना है तो आपको देने पड़ेंगे पच्चीस हज़ार रुपये। आप पच्चीस हज़ार रुपये देकर न्यू जनरेशन Verna को बुक कर सकते हैं। हालांकि इस कार के अंदर Hyundai company ने काफ़ी बड़े बड़े बदलाव करे हैं एक्सटीरियर में और इंटीरियर तो आपको कंप्लीटली नया देखने को मिल जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, न्यू जनरेशन Verna को चार अलग वेरिएंट के साथ इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाएगा, जिसके तहत आपको ई एक्स ये बेस वेरिएंट देखने को मिलेगा, ई एक्स के ऊपर रहेगा एस, एस के ऊपर एस एक्स और जो टॉप वेरिएंट रहेगा वो रहेगा एस एक्स ऑप्शनल। तो ये चार वेरिएंट्स आपको न्यू जनरेशन Verna के अंदर देखने को मिल जाएंगे और इसका जो डीजल इंजन है वो अब डिसकंटिन्यू हो चुका है। Upcoming Verna के अंदर सिर्फ दो पेट्रोल इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा। फर्स्ट पेट्रोल इंजन रहेगा one point five litre four cylinder M P I और ये इंजन एक सौ तेरह बी एच पी की पावर आउटपुट और एक सौ चौवालीस न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस कर लेता है। इस इंजन के साथ आपको सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलेगा और आई वी टी गियरबॉक्स के साथ भी इस इंजन को इंडियन मार्केट में उतारा जाएगा। जो सेकंड पेट्रोल इंजन है वो है one point five litre four cylinder turbocharge petrol engine और ये इंजन एक सौ साठ पी एस की पावर आउटपुट और दो सौ साठ न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस कर लेती है। लेकिन इस इंजन के साथ आपको सिक्स स्पीड मैनुअल और seven speed D C T gearbox का ऑप्शन मिलेगा। तो ये चीजें आपको इंजन स्पेसिफिकेशंस के तौर पर मिल जाएगी upcoming Verna के अंदर। लेकिन जो सबसे बड़ा बदलाव किया गया है इस कार के अंदर वो रहेगा इसके एक्सटीरियर में। मैंने पहले ही कुछ वीडियोस के अंदर आपको बताया था कि जो upcoming Verna रहेगी उसका एक्सटीरियर लुक ग्लोबल मार्केट में बिकने वाली Hyundai Elantra जैसा ही रहने वाला है। तो यहाँ पर कुछ इमेजेस मैं स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले कर दूंगा जिसको Hyundai company ने रिलीज किया है। इसका फ्रंट का फीशा आप देख सकते हैं। इसके फ्रंट के फीशा में आपको स्लीक एल ई डी डी आर एल का सेटअप मिलेगा बोनट के नीचे। इसके अलावा आपको न्यू डिजाइन ग्रिल का सेटअप मिलेगा। ग्रिल्स को कंप्लीटली चेंज किया जाएगा जिसकी वजह से इसका फ्रंट का फीशा पहले के मुकाबले और भी खूबसूरत लगने वाला है। उसी के साथ जो हेडलैम्प्स रहेंगे उसका डिजाइन चेंज किया जाएगा और इसके फ्रंट के बम्पर्स और रियर के बम्पर्स आपको कंप्लीटली नए देखने को मिल जाएंगे। टीजर इमेज के अंदर इसका साइड प्रोफाइल भी विजिबल है जिसके ऊपर आप शार्प एजेस देख सकते हैं। इसका साइड प्रोफाइल आपके सामने है, तो यहाँ पर आपको काफी बेहतरीन साइड का प्रोफाइल भी मिलने वाला है। इसके अलावा आपको न्यू डिजाइन अलॉय व्हील का सेटअप मिलेगा और रियर के फीशा में काफी बड़ी एल ई डी टेल लाइट की स्ट्रिप आपको मिलने वाली है। तो ये बदलाव आपको एक्सटीरियर में देखने को मिल जाएंगे और इन सभी चीजों की वजह से upcoming Verna का जो रोड प्रेजेंस रहेगा वो और भी खतरनाक होने वाला है। अगर मैं इंटीरियर फीचर्स की बात करूँ तो इंटीरियर के फीचर्स को काफी ज्यादा अपग्रेड किया जाएगा। इसका डैशबोर्ड कंप्लीटली नया रखा जाएगा और कुछ रिपोर्ट में ये क्लियरली मेंशन किया गया था कि upcoming Verna के अंदर connected touch screen infotainment system का ऑप्शन दिया जाएगा। यानी जिस तरह से आज के डेट में X U V seven double O के अंदर टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया जाता है, मर्सिडीज की पुरानी एस क्लास के अंदर दिया जाता था, सेम टाइप का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम अब आपको Hyundai Verna के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो ये सबसे बड़ा चेंज आपको इंटीरियर में देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा आपको लेदर के सीट्स मिलेंगे जिसका कंफर्ट थोड़ा सा इंप्रूव किया जाएगा। उसी के साथ सनरूफ ऑफर किया जाएगा, ambient lighting, wireless smartphone charging, car connected technology का ऑप्शन आपको मिलेगा, थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा का ऑप्शन यहाँ पर प्रोवाइड किया जा सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, Hyundai company इस कार के अंदर एडास टेक्नोलॉजी दे सकती है, यानी टॉप वेरिएंट के साथ आपको एडास टेक्नोलॉजी का ऑप्शन मिल सकता है। खैर ये तो आने वाला समय बताएगा और इस सेगमेंट के अंदर आज के डेट में होंडा सिटी के अंदर आपको एडास टेक्नोलॉजी का ऑप्शन मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से Hyundai company ये फीचर ऑफर कर सकती है। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। इसके अलावा इंटीरियर में आपको और भी बड़े बड़े बदलाव देखने को मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर सवाल आता है सीडान सेगमेंट का सेल का। आज के डेट में बहुत सारे लोग एसयूवी कारों को प्रेफरेंस देते हैं और पिछले कुछ महीनों से जो सीडान कारों का सेल है वो काफी ज्यादा नीचे आ चुका है। पहले सीडान कारों को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता था, Verna इंडियन मार्केट में काफ़ी ज़्यादा बिकती थी। Hyundai Verna के बाद होंडा सिटी का नंबर आ जाता था और इस कंपटीशन में स्लाविया आ चुकी है, वर्टस आ चुकी है, लेकिन फिर भी होंडा सिटी और Hyundai Verna के सेल्स पर इनका कोई भी असर नहीं पड़ा है। हालांकि यहाँ पर सीडान सेगमेंट का सेल कम हुआ है, शायद मेरे हिसाब से Hyundai Verna का सेल आने वाले समय में थोड़ा सा बढ़ सकता है, लेकिन ये तो आने वाला समय बताएगा क्योंकि बहुत सारे लोग suv कारों को प्रेफरेंस दे देते हैं। इसके बारे में आपके क्या विचार है कॉमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। लॉन्चिंग की बात करो तो अप्रैल या फिर मई तक Hyundai company इसको इंडियन मार्केट में लॉन्च कर सकती है या फिर शायद अगले महीने इसको इंडिया में लॉन्च किया जा सकता है, क्योंकि आज से ही upcoming Verna के बुकिंग स्टार्ट हो चुके हैं, तो डेफिनेटली इसको बहुत जल्दी इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लेना।